सो स्टूडेंट्स, आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी क्लास 12th English के Supplementary exam की स्टडी, जिसमें आज हम फर्स्ट क्लास में समझने वाले हैं हमारी फ्लेमिंगो बुक की poem first my mother at 66 को। साथ में हम इसके क्वेश्चंस एंड आंसर्स को भी समझेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ एक ही महीने में हम Supplementary exam की कंप्लीट स्टडी इस चैनल पर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात बताऊं कि ये जो हमारी पोम्स है, इन पोम्स में से आपको हर एक पोम का नेम और साथ में आपको पोइट का नेम लर्न कर लेना है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि एक क्वेश्चन जो आता है एक्सट्रेट का, जिसमें पोम का नेम या फिर पोइट का नेम पूछ लिया जाता है। ऑलरेडी आप एग्जाम दे चुके हैं तो आपको एक्सपीरियंस हो चुका होगा, मैंने एग्जाम में भी क्वेश्चन आए थे। तो एक्सट्रेट जो पूछे जाते हैं उसमें से एक क्वेश्चन जो बनता है उसमें नेम ऑफ the poem या फिर नेम ऑफ the poet ये जरूर पूछा जाता है। तो मैं आपको सबसे पहले ये नेम ही लर्न करा देता हूं। जैसे कि पहला जो हमारी पोम है फ्लेमिंग बुक की my mother at 66, इसकी जो पोइटेस है कमला दास। कौन है? कमला दास। तो याद रखना है, my mother at 66 की पोइटेस कौन है? कमला दास। सेकंड नंबर की पोम हट चुकी है, ये नहीं आएगी एमपी बोर्ड में। Third number keeping quiet Pablo Neruda, तो कीपिंग क्वाइट के पाब्लो नेरुदा है। A thing of beauty John Keats learn करना है। A roadside stand Robert Frost, Aunt Jennifer's tigers Adrienne Rich. ठीक है, तो ये आपको 5 जो पोम्स हैं इनके नेम और साथ में इनके पोइट्स के नेम लर्न करना है। ठीक है, अच्छा, इन पोम्स को लर्न करने से, इनके क्वेश्चन आंसर को लर्न करने से आपको क्या फायदा मिलेगा, मार्किंग स्कीम क्या है, कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे, जरा इसके ऊपर भी नजर डाल लेते हैं। देखो बच्चों, पोम के जो चैप्टर्स हैं 5 जो आपको दिख रहे हैं, इनमें से 2-2 मार्क्स के 3 क्वेश्चन आएंगे। कितने आएंगे? 3, जिसके आपको मिलेंगे 6 मार्क्स। और आपका 3 मार्क्स का 1 क्वेश्चन आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन, ये शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, ये लॉन्ग क्वेश्चन 3 नंबर का। इसके बाद एक आपका एक्सट्रेट आएगा, एक एक्सट्रेट आएगा 3 नंबर का, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, तो 3 मार्क्स इसके मिलेंगे। अब आपके टोटल हो गए 12 मार्क्स। सो गाइज, अगर आप ये 5 पॉम्स को लर्न कर लेते हैं, इनकी स्टडी अच्छे से कर लेते हैं, इनके क्वेश्चन आंसर, एक्सट्रेट और इनको समझ लेते हैं, तो आपके 12 मार्क्स कंफर्म हो जाएंगे। 12 नंबर आपके बिल्कुल कहीं नहीं गए। ये बहुत ही ज्यादा आसान है, बहुत इजी है, जो मैं आपको दिलवाने वाला हूं। तो चलो अब वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले इस पॉम को समझते हैं। My mother at 66 Kamala Das की पोइटेस है। तो ये हम आ चुके हैं इस पॉम पे। ठीक है, अब इस पॉम में कमला दास के बारे में ज्यादा कुछ जानना हमारे लिए जरूरी नहीं है, बस पॉम का नेम और पोइटेस का नेम याद रखिएगा। कमला दास केरलियन थी, इतना याद रखिएगा। ठीक है, Driving from my parents home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. अब देखिए ये जो पोइटेस हैं ये कमला दास हैं और ये यहाँ पर इनकी मदर है। और पोम का नेम जो बताया गया है my mother at 66, यानी कि मेरी माँ 66 की, 66 साल की। अब किसकी मदर की बात चल रही है? ये कमला दास की मदर की बात चल रही है। कमला दास की मदर 66 की हो गई है, जो कि काफी ज्यादा एजेड हो गई है। तो कमला दास को अब इनका दर्द सताता है, इनका गम रहता है, इनकी टेंशन रहती है, क्योंकि कभी भी इनकी डेथ हो सकती है, ये इनसे डिपार्ट हो सकती हैं। तो यहाँ पे एक मदर और एक डॉटर के बीच के रिलेशन को यहाँ पे बताया गया है कि क्या कुछ उनके बीच में रिलेशन है, उस फीलिंग्स को यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है। ठीक है, अब आते हैं इसके मतलब में। तो क्या कहा गया है, driving from my parents home to Cochin. तो कमला दास अपने पेरेंट्स के घर से कोचिन एयरपोर्ट के लिए निकली। तो driving from my parents home यानी पेरेंट्स के होम से कहां पे जा रही थी ये? कोचिन एयरपोर्ट जा रही थी। कब? Last Friday. Point to be noted, ये जो फ्राइडे वर्ड आया है इसको आप लिख लीजिए, याद रखिएगा। जो हमारे एक्सट्रैक्ट पूछे जाते हैं उसमें एक क्वेश्चन बन सकता है कि which day is described in this poem या एक्सट्रैक्ट, तो इसमें कौन से दिन का जिक्र किया गया है, तो फ्राइडे वाली बात चल रही है। तो driving from my parents home to Cochin last Friday morning, कि अपने पेरेंट्स के घर से कोचिन के लिए लास्ट फ्राइडे को मैं ड्राइव करते हुए जा रही थी। ठीक है, मॉर्निंग का टाइम था। I saw my mother beside me, मेरी माँ मेरे बाजू में ही थी। तो I saw my mother, I यहाँ पे बच्चों कमला दास के लिए यूज किया जा रहा है। और क्या कहा जा रहा है, I saw मतलब मैंने देखा, my mother किसको, मेरी माँ को, कहाँ थी, मेरे बाजू में थी। बच्चों बिसाइड मतलब होता है बाय the side, यानी कि बाजू में या बगल में। तो कहने का मतलब ये है कि कमला दास की जो माँ थी वो इनके साइड वाली सीट पे बैठी हुई थी और कमला दास कार को ड्राइव कर रही थी। ठीक है, ये इतना आपको समझ में आया। तो क्वेश्चन बनेगा who was sitting beside the narrator या who was sitting beside the poetess. तो पोइटेस के बाजू में कौन बैठा था? मदर बैठी थी। कौन बैठा था? मदर बैठी थी, याद रखिएगा। अब ऑप्शन में आएगा her father, her brother, her sister, her husband, तो कौन बैठा था? मदर बैठी थी। इतना आपको समझ आया। आगे बढ़ते हैं। Doze open mouthed her face ashen like that of a corpse and realized with pain that she was as old as she looked but soon. अब इसको जरा समझ लेते हैं। डोज मतलब कि शॉर्ट स्लीप, इनको झपकी लग गई थी। क्या हो गया था? नैप करने लगी थी, मतलब कि जो मदर है सोते, मतलब कि इनकी नींद लग गई थी, झपकी आ गई थी इनको। ओपन माउथेड, चेहरा मुंह जो था इनका खुला हुआ था, her face ashen like that.
एशन जो वर्ड यूज किया जा रहा है यानी कि कलरलेस, तो इनका जो चेहरा था वो कलरलेस हो गया था। किसकी तरह लग रहा था? कॉप्स की तरह लग रहा था। बच्चों कॉप्स मतलब होता है डेड बॉडी, इस बात को याद रखिएगा। कॉप्स मतलब होता है डेड बॉडी यानी कि लाश। तो इनकी मदर जो कि कलरलेस हो गई थी, चेहरा फीका पड़ गया था, क्योंकि 66 साल की उम्र में चेहरे का वो जो ग्लो, जो ब्यूटी होती है वो डिम पड़ जाती है, तो चेहरे डिम पड़ गया था। तो इनका कंपेयर किया गया है कॉप्स की तरह। किससे बताया? कॉप्स, यानी कि मदर को किससे कंपेयर किया है? एक कॉप्स की तरह लग रही थी, यानी dead body. Realised with pain, और इन कमला दास को एक पेन होता है, यानी इस पेन को महसूस करती हैं, इसका एहसास करती हैं। That she was as old as she looked but soon, यानी कि ये जितनी ओल्ड है उतनी ओल्ड दिखती भी हैं, यानी 66 साल की हो गई है तो इनका फिजिकल अपीयरेंस भी 66 साल का ही लगता है, देखने से ये बूढ़ी भी लगती हैं, जैसी एज है वैसी दिखती भी हैं। Put that thought away and looked out at young trees sprinting, the merry children spilling out of their homes, but after the airport security check standing of yard. अब इसको समझ लेते हैं। देखो माइंड में निगेटिव थॉट आ रहे थे, इन माँ की तरफ देखकर इनके माइंड में निगेटिव थॉट आ रहे थे, तो अब अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए ये बाहर की तरफ देखती हैं। क्या करती हैं? पुट that thoughts away, यानी कि जो माइंड में निगेटिव थॉट्स थे उस नेगेटिव थॉट्स को डाइवर्ट करने के लिए, माइंड को डाइवर्ट करने के लिए बाहर देखती है, यानी कि उस व्हीकल की विंडो से आउटसाइड देखती है। तो क्या देखती है? यंग ट्रीज, यानी कि स्मॉल ट्रीज को देखती है। स्प्रिंटिंग यानी कि फास्ट रनिंग। बच्चों स्प्रिंटिंग मतलब होता है फास्ट रनिंग। क्या होता है? फास्ट रनिंग, यानी कि तेज दौड़ते हुए इनको ट्रीज गए। अब आप सोचेंगे कि ट्रीज क्या दौड़ते हैं? ट्रीज दौड़ते नहीं है, ये हमारा इल्यूजन होता है और हमें ऐसा लगता है कि ट्रीज दौड़ रहे हैं, क्योंकि जब हम व्हीकल से ट्रैवल करते हैं, जब हम आगे मूविंग फॉरवर्ड होते हैं तो हमें बाकी चीजें बैकवर्ड डायरेक्शन में जाती हुई नजर आती हैं। एक्चुअल में वो स्टिल होती हैं, वो कहीं मूव नहीं करती हैं, हमारा व्हीकल मूव करता है। तो ऐसा उनको फील हो रहा था, ऐसा लग रहा था, तो ये ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे ये जो ट्रीज है वो भी उनके साथ भाग रहे हों, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्प्रिंटिंग वर्ड यूज किए गए हैं। The merry children, और मेरी चिल्ड्रन यानी कि बच्चे जो खेलते हुए अपने घर से बाहर निकल रहे थे। बच्चों मेरी मतलब होता है happy, point to be noted. तो मेरी चिल्ड्रन यानी कि जो खुश जो बच्चे थे वो अपने घर से बाहर निकल रहे थे। But after the airport check, अब एयरपोर्ट पे पूछती है, एयरपोर्ट पे सिक्योरिटी चेकिंग होती है, तो इनकी मदर कुछ यार्ड कुछ दूरी पर खड़ी हो जाती है, क्योंकि मदर इनको डिपार्ट करने आई थी, इनको विदा करने आई थी, तो कुछ दूरी पर मां खड़ी हो जाती है। अब आगे क्या होता है? I looked again in her wan pale, अब दोबारा से मैं इनको देखती हूँ तो दोबारा से वेन नजर आती है, यानी कलरलेस नजर आती है इनकी माँ।
As at late winter's moon and felt that old familiar ache my childhood's fear. अब ये अपनी माँ को सेकंड बार लेट विंटर्स मून से कंपेयर करती है। देखो फर्स्ट टाइम कॉप से कंपेयर किया था, डेड बॉडी से, second time late winters moon से कंपेयर करती हैं। अब लेट विंटर्स मून से इसलिए कंपेयर किया जाता है क्योंकि विंटर के टाइम में मून लेट निकलता है तो उसकी जो ब्राइटनेस है वो डिम हो जाती है। इसी तरह से व्यक्ति जब बूढ़ा हो जाता है तो उसका स्ट्रेंथ, उसकी ब्यूटी, उसके चेहरे का जो ग्लो होता है, तो वो डिम पड़ जाता है, पेल हो जाता है, यानी कि चेहरे पे झुर्रियां आ जाती हैं और चेहरा उतर जाता है, तो कलरलेस पीलापन नजर आता है। वैसे ये दिख रही थी, तो लेट विंटर्स मून से कंपेयर किया। फैमिलियर एक यानी कि इनको वो जाना पहचाना दर्द होता है, बचपन का डर, बचपन का डर यानी कि माँ से डिपार्ट होने का, माँ से बिछड़ने का जो डर था वो इनको दोबारा से ताज़ा हो जाता है। लेकिन वो डर और इस डर में बहुत फर्क होता है, क्योंकि वो जो डर था, वो जो दुख था, वो थोड़ी देर के लिए बिछड़ना था, लेकिन अभी लाइफ टाइम के लिए बिछड़ना होगा। अब क्या कहती हैं, सी you soon अम्मा। ये लास्ट वर्ड है, इनको याद रखिएगा, सी you soon अम्मा, यानी कि एक तरह से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड शो कर रही हैं कि फिर मिलेंगे, यानी कि ये एक्सपेक्टेशन है कि गॉड लाइफ देगा तो जिंदगी मिलेगी, तो फिर मिलेंगे दोबारा। तो ये यहाँ पे एक्सपेक्टेशन के साथ सी you soon अम्मा कहते हैं। केरल में माँ को अम्मा कहा जाता है। All I did was smile and smile and smile. और उसके बाद जो कुछ मैंने किया बस मुस्कुराई, मुस्कुराई और मुस्कुराई, और मुस्कुराकर उन्होंने अपनी माँ से डिपार्ट यानी कि विदा ली, और माँ अपने रास्ते और ये अपने रास्ते। ओके गाइज, तो ये हमने पॉम को समझ लिया है और आपको अच्छे से समझ में आ गई है। और ये कुछ मीनिंग दिए गए हैं। स्प्रिंटिंग का मैंने आपको बताया था, short fast race running, van मतलब कलरलेस होता है। और कुछ पॉइंट आपको याद रखना है, जैसे कि पोम का नेम और पोइट का नेम। और आपको याद रखना था कहाँ जा रही थी, कोचिन एयरपोर्ट। साइड में कौन बैठा था, मदर थी। कौन से डे को डिस्क्राइब किया है, फ्राइडे। किससे कंपेयर किया गया है, तो पहली बार में कॉप से कंपेयर किया गया है, ठीक है। और बाहर क्या देखती हैं, विंडो से बाहर नजर आता है इनको स्प्रिंटिंग ट्रीज, मेरी चिल्ड्रन नजर आते हैं। इसके बाद आगे आएंगे तो सेकंड टाइम किससे कंपेयर किया है, लाइट विंटर्स मून से कंपेयर किया गया है। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट में शिव अम्मा कहती हैं और ये स्माइल करती हैं, ठीक है। अब जल्दी से इसके क्वेश्चंस और इसके आंसर्स को भी समझ लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं इसके क्वेश्चंस और इसके आंसर्स को। तो देखो इसका पोएम का नेम है my mother at 66 और पोएट है कमला दास। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, what is the kind of pain and ache that the poet feels. तो किस तरह का दर्द, किस तरह का पीड़ा पोइट महसूस करती है। तो what is the kind of pain and the ache that the poet feels. तो देखो पेन और एक दोनों का मतलब ही होता है दर्द। क्या मतलब होता है दर्द, जिसको पीड़ा कहा जाता है। तो दर्द या पीड़ा किस तरह की पोइट महसूस करती है। तो देखो the poetess becomes very emotional and sad to see her mother who is grown old and pale. तो पोइटेस जो है ये बहुत ज्यादा इमोशनल और सैड हो जाती हैं अपनी मदर को देखकर जो कि ओल्ड और पेल हो चुकी हैं।
पोइटेस यानी कि कमला दास थी। The poetess becomes very emotional, यानी कि पोइटेस जो है वो इमोशनल हो जाती हैं, भावुक हो जाती हैं। बच्चों इमोशनल मतलब होता है भावुक हो जाना। The poetess becomes very emotional, तो पोइटेस कैसी हो जाती हैं? इमोशनल हो जाती हैं। एंड सैड, और दुखी हो जाती हैं। क्यों हो जाती हैं? टू सी हर मदर, अपनी माँ को देखकर पोइटेस भावुक और दुखी हो जाती हैं। Who has grown old and pale, जो कि बूढ़ी हो गई हैं। ग्रो मतलब होता है बढ़ना, तो who has grown old हो गई हैं, एंड पेल यानी कि कलरलेस हो गई हैं। तो अपनी माँ को देखकर वो भावुक हो जाती हैं और बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती हैं क्योंकि उनकी माँ बहुत ज्यादा ओल्ड और पेल हो गई है। Looking almost like a dead person, किसकी तरह दिखती है? डेड पर्सन की तरह दिखती है, लगभग ऐसा लगता है कि डेड बॉडी उनके साइड में है। She becomes worried to see her mother's condition, वो अपनी माँ की कंडीशन को देखकर चिंतित हो जाती हैं, वरीड हो जाती हैं, फिक्रमंद हो जाती हैं, ठीक है। तो उनके डिपार्ट होने का गम इनको सताने लगता है। ये आंसर है फर्स्ट क्वेश्चन का, इसको लर्न कर लीजिएगा। Second, why the young trees describe sprinting, young trees को स्प्रिंटिंग क्यों डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। स्प्रिंटिंग का मतलब मैंने आपको पता है fast running. The young trees are describe sprinting, ये तो क्वेश्चन है because, यहां से स्टार्ट होता है आंसर, यहां से इतना क्वेश्चन है। Because they are full of energy, क्योंकि ट्रीज जो है फुल ऑफ एनर्जी है, पूरी तरह से एनर्जेटिक है। They seem to be running, वो भागते हुए लगते हैं, यानी कि सीम मतलब होता है लगना। They seem to be running, भागते हुए लगते हैं। Because the poet is in driving to the Cochin airport, poetess जो है वो कोचिंग एयरपोर्ट की तरफ ड्राइव कर रही थी। The young trees are full of liveliness, तो यंग ट्रीज जो है पूरी तरह से लिवलीनेस नजर आ रहे हैं। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, why has the poet brought in the image of the merry children spilling out of their home. तो इसको आप रहने दीजिए, इसको आप लर्न नहीं करिए, ठीक है। अगर आप लर्न करना चाहें तो आप लर्न कर लीजिएगा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। वैसे तो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अलग से बता ही दूंगा, फिलहाल अभी जो मैं बता रहा हूँ उनको कर लो, इसको छोड़ दो। फोर्थ नंबर पे आ जाओ, काफी इंपॉर्टेंट है। Why is the mother compared to the late winter's moon, mother को लेट विंटर्स मून से क्यों कंपेयर किया गया है? देखो, the poet's mother 66 year old, poet की मदर 66 की है। She has lost her shine and glow of young age, वो अपने यंग एज का शाइन और ग्लो खो दिया है। Similarly the late winter's moon looks faded, तो लेट विंटर्स का जो मून है वो भी फेडेड दिखता है, यानी कि डिम हो जाता है, ब्राइटनेस इसकी कम हो जाती है। It too lack shine and strength, तो इसमें भी शाइन और स्ट्रेंथ की कमी होती है। देयरफॉर इसीलिए the poet has been compare, पूरा का पूरा क्वेश्चन है, लेट विंटर्स मून के पोएट को कंपेयर किया गया है, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What do the parting words of the poet and her smile signify, यानी कि पार्टिंग वर्ड्स जो बिछड़ने वाले वर्ड्स थे और उसकी स्माइल किस चीज को सिग्निफाई करती है। The parting words of the poet is see you soon अम्मा कहा गया था, smile signify sort of hope, यानी कि इसको एक उम्मीद है। क्या उम्मीद है? That she is promising to meet her mother again, यानी कि वो अपनी माँ से दोबारा मिलने के लिए प्रॉमिस कर रही है। क्या कर रही है? कि she will meet her mother again, यानी वो अपनी माँ से दोबारा मिलेगी। She might find her alive, मुश्किल से उसको वो अलाइव पा सकती है, यानी उसके चांसेस बहुत कम है, 30% चांसेस है, 30-25% चांसेस है कि वो दोबारा से उसको मिले।
So she spread a smile on her face, वो अपने चेहरे पर एक स्माइल बिखेर देती है अपनी मदर को लास्ट ट्रिब्यूट करने के लिए, लास्ट टाइम श्रद्धांजलि देने के लिए। Also she is in trouble to be parted from her, और वो अपनी माँ से बिछड़ते टाइम बहुत ज्यादा ट्रबल में होती है, यानी कि परेशानी में होती है, दुख में होती है। ओके स्टूडेंट, तो ये हमारी फर्स्ट पोएम थी और इसमें से आपको जो क्वेश्चन लर्न करना है most important first, second, third, fourth. अब इसमें से फिफ्थ वाले को अगर आप छोड़ना चाहें, थर्ड नंबर को, इसको छोड़ दीजिए, फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ और ये लास्ट वाला, ये आपको करना ही करना है। अच्छा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाकर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा। फिलहाल अभी जो हमने कोर्स स्टार्ट करा है, जो सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें हम पोएम को और इसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर को समझ रहे हैं। सबसे पहले हम पोएम्स को कवर कर लेंगे, इसके बाद मैं आपके लिए प्रोज के चैप्टर्स भी लेकर आऊंगा, then मैं आपको सप्लीमेंट्री रीडर विस्तार को एक्सप्लेन कराऊंगा, साथ में हम ग्रामर को भी लेकर चलने वाले हैं। बस मुझे आपका सपोर्ट चाहिए, अगर आपका सपोर्ट मुझे मिलता रहेगा तो मेरा मोटिवेशन थोड़ा सा बढ़ेगा और मुझे मोटिवेट मिलेगा। इसलिए अब हमारी वीडियोस को सपोर्ट करते रहिए, यानी कि सपोर्ट करने के लिए वीडियोस को लाइक करना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका होमवर्क ये है कि आप सभी पोएम के नेम और उनके पोएट के नेम और साथ में इसके क्वेश्चन आंसर को लर्न जरूर कीजिएगा, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। Thanks for watching.